Hi and welcome to my channel ARK:The Flavours of Life. आज मैं आपको बारिश के मौसम में प्लांट्स की क्या-क्या केयर करनी है, उनको कैसे प्रोपेगेट करना है, कैसे रिपोर्ट करना है और किस किन प्लांट को बारिश में रखना है और किन को बारिश से दूर रखना है, उसके बारे में चर्चा करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं प्लांट्स के बारे में हल्की फुल्की जानकारी। सबसे पहले गुड़हल की बात करें तो जो हाइब्रिड वैरायटी वाले गुड़हल हैं, इनको बहुत कंटिन्यूस बारिश में नहीं रखना है। देसी गुड़हल तो आप पूरा बारिश में रखिए, बिंदास ये चलते हैं और इनकी कटिंग भी आसानी से लग जाती है। अगला जो ये प्लांट है, ये पेंटास का प्लांट है और बंच में छोटे-छोटे फ्लावर्स देता है। दो साल से लगभग मेरे पास ये प्लांट है और पूरे साल भर, अगर आपको साल भर फ्लावरिंग चाहिए तो पेंटास आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। और ये इसकी छोटी सी कटिंग भी अगर आप लगा देते हैं तो बिना किसी ताम झाम के आसानी से लग जाती है। अगला प्लांट ये साल्विया। साल्विया को तो हम वैसे विंटर फ्लावरिंग प्लांट कहते हैं, लेकिन रेनी सीजन में ये विंटर से ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। कटिंग से आसानी से लग जाता है। आजकल अगर आपको कटिंग मिल जाती है, पिंक में भी आता है, वाइटिश लेमन कलर में भी, पर्पल में भी और रेड कलर में भी ये आता है। तो जो कलर आपको पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। अगला प्लांट ये जो आप देख रहे हैं शफलेरा का, ये भी इजीली कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट है। लगातार जब बारिश के मौसम में बारिश होती रहती है तो हम देखते हैं कि कुछ गमलों में पानी ऊपर तक भर जाता है। नीचे से उसका ड्रेनेज होल जो है, जो ठीकरी हम लगाते हैं उसके नीचे मिट्टी हो आ जाने के कारण वो बंद हो जाता है। तो ऐसे में हमें क्या करना है, उसके ड्रेनेज होल को किसी लोहे के स्क्रू या किसी की मदद से उसको अच्छी तरह से उसमें डाल के उसके होल को थोड़ा सा ढीला कर दे ताकि वहाँ से मिट्टी हट जाए और पानी की निकासी हो सके। और अगर पॉसिबल हो तो गम पौधे को रिपोर्ट कर दे, और अगर पॉसिबल ना हो, जैसे मेरा ये एक्सोरा है, इसमें फ्लावरिंग हो रही है तो मैं इसको अभी रिपोर्ट नहीं कर सकती। मैंने इसके ऊपर भी मिट्टी में भी खूब सारे होल्स बना दिए हैं ताकि पानी जो है आसानी से निकल जाए। उसी तरह से ये जो जीरेनियम के प्लांट्स जो है, इनको आप बिल्कुल भी बारिश में ना रखें, ये ख़राब होने का बहुत चांस रहता है, इनको बारिश से बचाना होता है। ये जो प्लांट आपने अभी देखा, ये प्लूमेरिया का प्लांट है और बारिश में खूब अच्छी फ्लावरिंग करता है, तो इसको भी आप लगा सकते हैं कटिंग से। अगला प्लांट ये सॉन्ग ऑफ इंडिया, इसकी भी, भी देखिए मैंने कटिंग लगा रखी है। इसको आप प्योर सैंड में लगाएँ और बारिश से बचा करके दूर रखें। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये जैस्मिन का प्लांट है, इसको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। अगला प्लांट जैस्मिन की ही दूसरी वैरायटी है और इसको भी आप फुल बारिश में रख सकते हैं और बारिश के टाइम कटिंग भी आसानी से लग जाती है। दूसरा ये फायर बुश प्लांट, इसकी कटिंग भी आसानी से लग जाती है और इसको भी आप पूरी बारिश में रख सकते हैं। एग्लोनिमा को भी बारिश बहुत पसंद है, आप अगर उसे बारिश में रख रहे हैं तो ध्यान रखिए कि उसका गमला वेल ड्रेन होना चाहिए और आप उसे बारिश में काफ़ी दिन तक रख सकते हैं। लेकिन अगर लगातार हफ्ते भर तक बारिश हो रही है तो तब आपको उसको अंदर रखना पड़ेगा। और देखिए उसके उस पर कभी-कभी ये कीड़े मकोड़े भी छोटे-छोटे न्यू बॉर्न लीफ को खा जाते हैं, तो उससे अटैक से बचने के लिए आपको उसमें नीम ऑयल का स्प्रे भी करना पड़ेगा।
और ये कैलेथिया प्लांट्स है, ये इनका बेस्ट ग्रोइंग सीज़न है, क्योंकि इस समय इनको अच्छी ह्यूमिडिटी और बारिश भी प्रोवाइड होती है, जिससे ये बहुत अच्छे ग्रो करते हैं। फर्न का भी ये बेस्ट ग्रोइंग सीज़न है। वेल ड्रेन सॉइल में अगर आपने लगा रखा है तो आप इसको चाहे डेली बारिश हो रही है उसमें भी आप रख सकते हैं। इसमें देखिए दूसरी साइड जो इसकी ग्रोथ है, एक साइड दीवार की तरफ ये था तो अब मैंने पूरे खुले में रख दिया तो पूरी ग्रोथ इसमें हो गई है। ये है फिलोडेंड्रॉन की एक वैरायटी, बहुत ही स्लो ग्रोथ करती है, लगभग तीन साल से मेरे पास है और अभी इसमें सिर्फ इतनी ही ग्रोथ हुई थी। तो इस साल मैंने इसकी टिप को ऊपर से काट दिया था, तो देखिए न्यू ग्रोथ इसमें आ गई है और ऊपर की टिप को मैंने दूसरे पॉट में लगा दिया है। अगले है क्रोटोन। क्रोटोन का भी ये बेस्ट ग्रोइंग पीरियड है। कोई भी क्रोटोन आप कहीं से भी कोई भी टहनी लेकर आ जाइए, आसानी से ये ग्रो कर जाता है। कोई रूटिंग हार्मोन की इसमें ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए मिट्टी में मैंने इतनी सारी कटिंग लगा रखी है, मेरे पास अब बहुत सारे क्रोटोन हो गए हैं। तो आप भी इस तरह से अपने प्लांट को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। टिकोमा की कटिंग भी आसानी से बरसात में लग जाती है, गर्मियों और बरसात में खूब फ्लावर कर देता है, तो मैंने लगाई थी, देखिए कटिंग लग गई है। जिरेनियम की बात करें तो इनको बिल्कुल भी बारिश पसंद नहीं है, इनको बारिश से दूर रखना है। और इसके बाद ये जो प्लांट है कोलियस, कोलियस भी बारिश को बहुत पसंद करते हैं, तो बारिश में आप इसको रख सकते हैं, छोटी से छोटी कटिंग भी आप इसको लगा सकते हैं। इनका मॉन्स्टेरा का तो बहुत ही अच्छा सीज़न आ गया है, फुल ग्रोथ इस समय मॉन्स्टेरा की होती है। अगर आपके पास मॉन्स्टेरा है तो आप उसको जैसे चाहे मर्जी रिपोर्ट कर सकते हैं, कटिंग लगा सकते हैं, जो मर्जी करना चाहे इनके साथ एक्सपेरिमेंट करके उसको वो मनचाहा शेप दे करके आप चाहे मॉस स्टिक में लगाइए, चाहे किसी पेड़ की सहायता से लगाइए, आराम से ग्रो हो जाते हैं। बारिश का मौसम रीपॉटिंग के लिए भी बेस्ट होता है। मेरे पास ये छः साल का जामुन का पेड़ है, ये देखिए नीचे से पूरा ये रूट बाउंड हो गया था, इतना बड़ा गमला, लगभग सोलह इंच का गमला इसका है ये, और ये छः साल का पेड़ है। इसके साथ अपराजिता की बेल भी पूरी चल रही थी। आज मैंने इसको हटाने का रिस्क ले लिया क्योंकि बारिश आ रही थी, तो मैंने इसको पूरा रूट बाउंड हो रखा था, इसलिए मैंने इसके लिए अच्छा सा पॉटिंग सॉइल तैयार करके ठीकरी लगा के नीचे से इसका पूरा फिफ्टी परसेंट मैंने इसकी कटिंग कर दी, क्योंकि बारिश का मौसम है तो ये आसानी से उसमें चल जाएगा, इसलिए मैंने इसको 50 परसेंट इसकी जो नीचे की रूट्स थी वो पूरी की पूरी हटाने का डिसाइड किया। और मैंने इसको हटाने के बाद देखिए अब ये हट गई हैं रूट नीचे की पूरी आधा, और नीचे मैंने ठीकरी लगा दी गमले में, और उसके बाद मैंने पॉटिंग सॉइल डाल करके इसको दोबारा से रिपॉट कर दिया। तो बारिश के मौसम में पौधे आसानी से रिपॉटिंग जो शौक होता है उससे बच जाते हैं और आराम से चल जाते हैं। तो इस मौसम में अगर आपका कोई पौधा रूट बाउंड हो रखा है तो आप ज़रूर उसको रीपॉट कर लीजिए और आप उसमें नई सॉइल जो है उसमें लगा दीजिए, आराम से आपका पौधे को कोई भी डैमेज या कोई भी नुकसान नहीं होगा और आसानी से वो चल जाएगा। तो ये काम भी आप बारिश के मौसम में कर सकते हैं। इनके अलावा कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनको कि बारिश बिल्कुल भी पसंद नहीं होती, जैसे कि ये एडीनियम। एडीनियम को आप अगर बाहर रखा हुआ है तो ज़रूर आप उसको बारिश से दूर शेड में रख दीजिए, क्योंकि जो उनका जो कॉडेक्स होता है आगे से बाहर से तो पता नहीं चलता, लेकिन नीचे ही नीचे उनका कॉडेक्स गलने लगता है और हमारा अच्छा खासा प्लांट ख़राब हो जाता है। इसलिए आप बारिश से उनको बचा करके रखिए।
उसके अलावा अब ये देखिए, ये प्लांट है सनसेट बेल, ये तो बिल्कुल अपने फुल ब्लूम में इस समय होता है और आगे कुछ और महीनों में ये बहुत ही अच्छे अपने फ्लावर्स प्रोड्यूस करता है और बहुत ही हमारे गार्डन में खूबसूरत ये शोभा बिखेरता है। अब बारी आती है सकुलेंट्स की। सकुलेंट ऐसे प्लांट हैं जिनको आपको बिल्कुल भी बारिश नहीं लगने देनी। अगर थोड़ी सी भी बारिश उनमें लग जाती है तो नीचे से उनका स्टेम गलते हुए आता है, ऊपर आपको प्लांट ठीक दिखाई देगा, लेकिन नीचे से उसका प्लांट धीरे धीरे सड़ने लगता है। अब ये देखिए इंग्लिश आईवी, ये भी सकुलेंट है। धीरे धीरे इसकी पत्तियाँ, थोड़ा बहुत भी बारिश अगर इसमें लगती है तो ये ख़राब होने लगता है। तो मैं सबको ये विंडो की जो सिल है, नीचे स्लैब है, उसमें मैं इनको रखती हूँ। अब ये देखिए इस तरफ इसकी बारिश नहीं पड़ रही है, स्ट्रिंग ऑफ बनाना के इस तरफ बारिश है तो ये जो है प्लांट इस तरफ से ख़राब होने लग गया है। तो इस तरह से मैं कुछ अपने सकुलेंट्स को बचा करके रखती हूँ। ये देखिए स्टोन क्रॉप वाला जो सकुलेंट था उसको मैंने मार्च में लीफ से प्रोपोगेट किया था, खूब सारे उसमें बेबी पप्स आ गए हैं, लेकिन उनको भी बचाना अब बहुत बड़ा टास्क है। कैक्टस को भी बचाना बहुत ही बारिश से ज़रूरी है। अगर आप उसे बचाएंगे, बारिश में रखेंगे तो वो कैक्टस नीचे से गल करके ख़राब हो जाते हैं। तो बारिश में आपको कैक्टस सकुलेंट्स बिल्कुल भी नहीं रखने हैं, उनको दूर रखना है। ये देखिए ये मेरा एक सकुलेंट था, ऊपर से बहुत अच्छा दिख रहा था, लेकिन नीचे से धीरे धीरे बारिश के कारण वो पूरा देखिए इसका स्टेम नीचे से गल गया है। ऊपर अभी प्लांट थोड़ा सा बचा हुआ है, अगर बचा पाई तो ठीक है, अदरवाइज़ अगर एक बार ये ख़राब होना शुरू हो जाता है तो पूरा का पूरा गमला ख़राब हो जाता है। ये देखिए प्रोपोगेट मैंने इनको किया था, तो इनको भी मैंने शेड में रखा हुआ है। कटिंग के अलावा सीड लगाने का भी ये बेस्ट सीज़न होता है। गुलमोहर के सीड मैंने लगाए थे, तो ये देखिए गुलमोहर के सीड उग गए हैं। ये नए कुछ इसमें बड़े प्लांट हो गए हैं, कुछ अभी धीरे धीरे उग ही रहे हैं। तो डिपेंड करता है कौन सा सीड आपने लगाया है और वो कितना टाइम जर्मिनेट होने में लेता है। रेन लिली के खिलने के लिए भी बारिश का मौसम बहुत ही अच्छा होता है। इसके अलावा अगर आप कोई फलदार वृक्ष नर्सरी से लेकर आए हैं तो उनको भी आप किसी बड़े गमले में अच्छी तरह से रिपोर्ट कर सकते हैं। तो जैसे मैंने ये ताइवान पिंक अमरूद की वैरायटी ली है, इसको भी मैं किसी बड़े गमले में लगा दूँगी। विंटर्स के फ्लावर जैसे आपका ये डायंथस है, पिटूनिया है, कार्नेशन है, अगर आपने बचा लिए अब तक आपके पास हैं और अगर आपने ये बरसात में बचा लिए तो सर्दियों में आपको नए प्लांट खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मेरे प्लांट्स, मेरे पास बहुत अच्छा कलेक्शन डायंथस का था, लेकिन मैं उनको बचा नहीं पा रही हूँ क्योंकि मेरे पास इनको रखने के लिए जगह नहीं है। तो अगर आपके पास जगह है तो ज़रूर उनको बारिश से हटा के ऐसी जगह में रख दीजिए जहाँ पर उन पर बारिश का पानी ना पड़े। ये देखिए ये कार्नेशन का प्लांट है, ये भी नीचे से ख़राब होने लग गया है, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि अगर आपके पास है तो आप उनको बारिश से बचा लीजिए ताकि विंटर में आपके पास ढेर सारे फूल हों। तो ये थी कुछ पौधों के बारे में हल्की फुल्की जानकारी कि किसको आपको बारिश में रखना है और किसको नहीं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.